टेकनोलोजी से जूड़ी वीडियो पाने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को इस लाल बटन पे क्लिक करके और उसके साथ साथ हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को ज़रू से ज़रू दबाएं आपका बहुत-बहुत स्वागत है आमारे चैनल टेकन पोई हिंदी में मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्त दनीस friends बहुत दिनों से मैं आपने चैनल पे कोई भी अपडेट नहीं दिया कोई भी वीडियो नहीं डाला है इसके लिए बहुत बहुत sorry आपको बोलना चाहता हूँ क्योंकि मैं बहुत दिनों से busy था कुछ काम में इस विडियो अपलोड नहीं कर पाया तो friends sorry और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फिर से मैं आपके बीच आ चुका हूँ एक नए ट्रिक के साथ एक नए वीडियो के साथ तो आएए friends इस वीडियो में वो ट्रिक हम जानते हैं कि क्या ट्रिक है friends normally हमारे जो मतलब Android smartphone होता है उसमें एक message का app होता है तो वो app में आपको inbox भी देखने को मिल जाता है तो inbox में बहुत सारे messages आते रहते हैं हमारे friends के, हमारे family के या फिर companies के तो friends में आपको बताना चाहता हूँ कि message आते आते inbox हमारा full हो जाता है और full होने कारण नया message या फिर important message जो आने वाल रहता है वो नहीं आता है इस वज़े से बहुत सारे messages हम lost कर देते हैं बहुत सारे messages खो देते हैं तो आईए friends में आपको एक ऐसा trick बताता हूँ जिससे आपका अगर message thousand से उपर जाता है thousand से उपर हो जाता है तो आपका phone उसको खुद से समझ लेगा और खुद से आपका पुराना message को date करने लगेगा और आपका नया message आने लगेगा मतलब आपको कोई भी चिंता करने की जरूत नहीं है कि आपका inbox full हो गया है ये सब चिंता आपको रखने की जरूत नहीं है तो आईए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरी के सी काम होगा कैसे आपको ये option जो है on करना है पहले इसके लिए आपको जाना पड़ेगा messages में जहाँ पे आपका inbox होता है ये inbox में आप आ गए वहाँ पे more का और एक option होता है friends more के option में आप जाईए वहाँ पे आपको एक setting का option भी मिलेगा setting का option में हम गए वहाँ पे देखे more setting एक option है सबसे नीचे वहाँ पे हम click किये click करने के बाद हम एक और option में आ गए देखे यहाँ पे सबसे नीचे एक option है delete old messages तो इसी को आपको on करना है देखे यहाँ पे मैं off कर दिया भी on था मेरा तो फिर से मैं इसे on कर दिया तो friends इसको आपको क्या करना है कैसे क्या होगा मैं आपको बताता हूँ यह देखे यहाँ पे लिखा हुआ है delete the oldest messages when the maximum number of text thousand and multimedia hundred messages has been exceeded तो यहाँ पे बताया जा रहा है thousand messages अगर आपका हो जाता है उसे ज़्यादा तो आपका phone खुझ से उसको delete कर देगा और hundred multimedia जो messages होते हैं वो hundred से ज़्यादा हो तो वो phone आपको खुझ से delete कर देगा उस message को तो friends मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि यह बस on कर दिजी यह जो option है उसके बाद आप निशिंथ हो जाएए आपका phone आपका काम खुझ से कर देगा आपको कुझ भी नहीं करना पड़ेगा तो यही एक trick था जो मैं आपको बताया आशा करता हूँ यह trick आपको बहुत अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो friends इस वीडियो को कुझ woke आपको एक कुझ कुझ